सो हेलो दोस्तों, welcome back our new channel mister Sam fact. हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे obc obc के बारे में। तो obc जब आप भी फॉर्म कहीं फिलअप करने जाते होगे या कोई भी फिलअप फॉर्म फिलअप करते होगे तो वहाँ पे आपके पास obc का ऑप्शन आता है। जब obc का ऑप्शन आता है वहाँ पे दो ऑप्शन और आते होंगे आपको देखने के लिए। एक आता है Creamy layer और एक आता होगा non creamy layer, जिसको एनसीएल बोलते हैं। तो हम लोग बात करते हैं यहाँ पे difference between creamy layer and non creamy layer. Okay, तो काफ़ी कैंडिडेट को नहीं मालूम है कि Creamy layer Kya Hota Hai और non creamy layer Kya Hota Hai, या काफ़ी साइबर कैफ़े वाले जो फॉर्म फिलअप करते हैं ऐसे हैं कि उनको भी नहीं मालूम होता है कि Creamy layer और non creamy layer में क्या डिफरेंस होता है, और वो कैंडिडेट का गलत फॉर्म फिलअप कर देते हैं। तो चलिए इसी बात को हम लोग क्लियर करते हैं और मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो OBC non creamy layer है, ऐसी पिछड़ी जाति होती है जिनका जो है सालाना आय आठ लाख से कम हो, मतलब कि जिसका सालाना आय आठ लाख से कम है obc कैंडिडेट वाले, उन्हीं को गवर्नमेंट, चाहे वो कोई भी स्टेट की गवर्नमेंट हो, उनको obc का छूट देती है। तो आप सभी को मालूम है कि जब भी आप फॉर्म फिलअप करते हो गवर्नमेंट जॉब के लिए तो वहाँ पे आपको obc के लिए सत्ताईस परसेंट का छूट आपको दिया जाता है जॉब में। ओके, सो यदि आप non creamy layer डालते हो तो वही बात कर लेते हैं, यदि आप Creamy layer का फॉर्म, कोई फॉर्म फिलअप करते हो और Creamy layer का ऑप्शन क्लिक कर देते हो और आप Creamy layer में नहीं आते हो तो आप जो है जनरल कैटेगरी से फाइट करोगे, मतलब आपको obc का छूट सत्ताईस परसेंट नहीं मिलेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं Creamy layer में क्या क्या आता है। तो OBC Creamy layer के दायरे में वही कैंडिडेट आते हैं जो कि पिछड़ी जाति से बिलोंग करते हैं, मतलब कि जिनका वार्षिक आय आठ लाख से ज़्यादा है। ओके, मतलब जिनका सालाना आय आठ लाख से ज़्यादा है वो Creamy layer वाले कैटेगरी में बिलोंग करते हैं। ओके, ये याद है, मतलब कि जिनका सालाना आय आठ लाख से ज़्यादा है वो Creamy layer में आते हैं, जिनका सालाना आय आठ लाख से कम है वो non creamy layer में आते हैं। वहीं बात करते हैं, ये जो दो हज़ार अठारह से आठ लाख कर दिया है obc का, उसके पहले तक ये छः लाख रुपये सालाना आय वाले ही Creamy layer में आते थे। चलिए, स्टार्टिंग में जो है कुछ साल पहले, मतलब कि उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी सीमा एक लाख थी। जैसे जैसे महंगाई भत्ता बढ़ती है गई, दो हज़ार चार में इसको बढ़ाकर तीन लाख कर दिया गया, फिर दो हज़ार आठ में साढ़े चार लाख किया गया, फिर दो हज़ार तेरह में इसको बढ़ाकर छः लाख किया और अब जो है दो हज़ार अठारह में इसको आठ लाख कर दिया है। सो यदि आप भी फॉर्म फिलअप करने जाते हो तो आपको non creamy layer ही डालना है। यदि आपके घर में कोई गवर्नमेंट जॉब या कुछ नहीं है तो, यदि गवर्नमेंट जॉब है और उनकी सैलरी आठ लाख से ज़्यादा है तो आप लोग Creamy layer में डाल सकते हो। तो आज के लिए इतना ही था। तो bye bye and thank you.